हेलो फ्रेंड्स, पिछली वीडियो में हम लोगों ने देखा कि 220 बीसी में क्विन she Huang ने ग्रेट वॉल ऑफ चाइना का काम शुरू करवा दिया था। ऐसे में यूची ट्राइब अब चाइना में एंटर नहीं कर सकती थी, इसीलिए यूची ट्राइब ने साउथ वेस्ट डायरेक्शन की ओर माइग्रेट करना शुरू किया और इसी के प्रभाव में स्कीथियन ट्राइब ने बैक्ट्रियन और पार्थियन ट्राइब को आगे की तरफ पुश किया और इसी के चलते बैक्ट्रियंस ने इंडिया के नॉर्थ वेस्टर्न रीजन को ऑक्यूपाई कर लिया। इन बैक्ट्रियंस को इंडो ग्रीक्स कहा जाता है और ये लोग इंडिया के नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट तक ही नहीं रुके। इन्होंने फर्दर कॉन्क्वेस्ट के लिए अपने दो कमांडर्स को और आगे भेजा और इस तरह इन्होंने सियालकोट और सिंध को भी ऑक्यूपाई कर लिया। अपनी टेरिटोरियल एरिया को और ज़्यादा एक्सपेंड करने के लिए इन्होंने कई और प्रयास किए, बट उधर यूची ट्राइब स्कीथियंस को और आगे की तरफ पुश कर रही थी और इसी प्रेशर में आकर फर्स्ट सेंचुरी बीसी में स्कीथियंस ने बैक्ट्रिया और इंडिया में ग्रीक पावर को डिस्ट्रॉय कर दिया और इंडिया के एक बड़े हिस्से को ऑक्यूपाई कर लिया। स्कीथियंस के पहले रूलर जिनकी लीडरशिप में स्कीथियंस ने इंडिया की नॉर्थ वेस्टर्न रीजन को ऑक्यूपाई किया था वो थे माउस, और इन्हें इंडिया में Shaka Rule के फाउंडर के तौर पर जाना जाता है। इनके बारे में हमें पता चलता है इनके इंस्क्रिप्शन और इनके द्वारा इशू किए गए कॉइन्स द्वारा। माउस के बाद इनके सक्सेसर थे इनके बेटे एजिज, एजिज द फर्स्ट। स्कीथियंस को इंडिया में शाक कहा जाता है और वो इसलिए क्योंकि पतंजलि के महाभाष्य में स्कीथियंस को शाक कह के मेंशन किया गया है। इंडिया और अफगानिस्तान में शाकाज की फाइव ब्रांचेस थीं जहां पर ये रूल कर रहे थे। इन पांच ब्रांचेस में आप पहली ब्रांच अफगानिस्तान में देख सकते हैं, दूसरी पंजाब में जहां पर इन्होंने अपनी कैपिटल बनाया तक्षशिला को, तीसरी ब्रांच मथुरा में, चौथी ब्रांच वेस्टर्न इंडिया में और पांचवी ब्रांच अपर डेक्कन एरिया में। 57 बीसी में उज्जैन के राजा ने शाक रूलर के खिलाफ एक जंग छेड़ दी थी जिसमें उज्जैन के राजा शाक रूलर्स को इंडिया से भगाने में कामयाब रहे और इस वॉर के बाद इन्होंने टाइटल लिया विक्रमादित्य का। और इस तरह 57 बीसी में एक नए युग की शुरुआत हुई जिसे विक्रम संवत कहा जाता है। बट ऐसा नहीं है कि 57 बीसी के बाद Shaka Rule इंडिया से पूरी तरह से ख़त्म हो गया। इनफैक्ट शाक की वो ब्रांचेस जो मथुरा में रूल कर रही थी उन्होंने टू सेंचुरीज तक रूल किया और शाकाज की वेस्टर्न इंडिया की ब्रांच ने तो इंडिया में फोर सेंचुरीज तक रूल किया।
शाकाज की वेस्टर्न ब्रांच ज़्यादा समय तक टिकी रही क्योंकि गुजरात के सी बोर्न ट्रेड से इन्हें काफ़ी फ़ायदा हो रहा था और यहाँ पर एक से बढ़कर एक रूलर्स थे जिन्होंने सिल्वर कॉइन्स को इशू किया।
शाकाज के सबसे फेमस रूलर थे Rudradaman. ये वेस्टर्न इंडिया की ब्रांच से रूल कर रहे थे, बट इन्होंने अपने रूल के दौरान अपने टेरिटोरियल एरिया को काफ़ी ज़्यादा एक्सटेंड किया और अब इनके रूल में सिंध, गुजरात, मालवा, नर्मदा वैली और काठियावाड़ भी था। हालांकि इन्हें हिस्ट्री में एक खास स्थान दिया जाता है क्योंकि इन्होंने अपने रूल के दौरान सुदर्शन लेक को रिपेयर करवाया जो कि काठियावाड़ के सेमी एरिड जोन में है।
इस लेक को ओरिजिनली पुष्य गुप्ता ने बनवाया था ड्यूरिंग चंद्रगुप्त मौर्याज रूल। और इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट चीज़ जो इन्होंने अपने रूल के दौरान करवाई वो ये कि इन्होंने ऐसी पहली लॉन्ग इंस्क्रिप्शन लिखवाई जो कि संस्कृत में थी। इनसे पहले की जितनी भी लॉन्ग इंस्क्रिप्शंस लिखवाई गई थी वो सब प्राकृत या फिर खरोष्टी लैंग्वेज में थी। इस इंस्क्रिप्शन को Junagarh Inscription के नाम से भी जाना जाता है। Rudradaman को संस्कृत लैंग्वेज से बेहद प्यार था और इसीलिए इन्होंने संस्कृत को अपनी कोर्ट लैंग्वेज भी बनाया था। तो हम कह सकते हैं कि वो पहले रूलर जिन्होंने संस्कृत को कोर्ट लैंग्वेज का दर्जा दिया वो थे Rudradaman. तो ये थी डिटेल Shaka Rule की। इंडिया की हिस्ट्री और इंडियन पॉलिटी को डिटेल में कवर करने के लिए Bookstawa की प्लेलिस्ट को फॉलो कीजिए। Thank you so much for watching and supporting Bookstawa.